नमस्कार दोस्तो यूट्यूब के चैनल चवान एलेक्ट्रोनिक्स में आपका स्वागत है अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्क्राइब, सियर और लाइक करना ना भूले आज मैं आपको बताने वाला हूँ crystal oscillator tester के बारे में इस tester की मदद से हम किसी भी crystal को test कर सकते हैं ये आपके सभी electronic circuit में high frequency generate करने का काम करता है क्योंकि आजकल जितने भी electronic circuit है सभी को एक fixed frequency चाहिए जिस पे वो काम करें और जब हम oscillator को test करते हैं तो multimeter की मदद से तो उसे test नहीं किया जा सकता क्योंकि इसमें हम सिर्फ उसके sort होने की condition को ही check कर सकते हैं अगर वो open हो गया तो उसकी बारे में हम तो सिर्फ CR की मदद से या crystal tester की मदद से ही test कर सकते हैं तो आपको बता रहा हूं कि इस circuit से हम किसी भी crystal को कैसे test कर सकते हैं इसमें दो तीन state रहते हैं crystal पहला तो ओके रहता है दूसरा open condition और तीसरा partially okay या जो की एक desired frequency generate नहीं कर सकता तो आईए test करते हैं अगर आपका crystal जो है okay है उस condition में जब test करेंगे तो यह full glow करेगा LED वही अगर यह open हो जाता है या sort हो जाता है तो LED glow नहीं करेगा और वही अगर यह partially open है या low frequency generate कर रहा है जितनी frequency है में चाहिए वह generate नहीं कर रहा है तो यह काफी low light glow करेगा जैसे कि आप यह देख सकते हैं यह काफी low है जबकि उसी value का एक working crystal high beam generate कर रहा है दोस्तो इसकी मदद से आप किसी भी crystal को test कर सकते हैं कि वह वह सही है या नहीं इसके लिए मैं आपको इसकी circuit दिखा देता हूं यह circuit है जिसकी मदद से आप किसी भी crystal को test कर सकते हैं इस point पे आपको crystal को insert करना है ओके दोस्तो थैंक यू फॉर वाचिंग माई वीडियो